प्रदेश कॉंग्रेस कमिटी के अध्यक्ष रेवन्त रेडी ने कहा कि सिकिंद्राबाद घटना में मारे गए आर्मी विद्यारदी पर टीरेस जंडा उड़ा कर चिलर राजनिती करने का प्रयास कर रही है। कहा कि किशन रेडी अग्यान की भांती बात कर रहे हैं। कि अधिकारम लो कोच्चिंदी समस्त्राल पूर्थ यंदी आलेक्कन पधार कोटल उद्योगाल याद। पधार कोटल उद्योगालों कोयल इक्चिंदे तलंगान के अबेलक्सले उद्योगाल रावल। तलंगानलों प्रत्ति निरुद्योगा युग कोडिकी इपार कुद्योगाम उच्चिंदे नरेंद्रमोड उद्योगाम इच्चिंदे रेंडो पक्कान राष्ट्रप्रवुत्यों कलोकुण्दे चेंद्रशेकर रावल। इंटिको उथ्योगाम उच्चिंदे रेंद्योगाम इच्चिंदे रूर। इरोज युवकुलु बावेद्वेगान की लोने रोटलमी इद गोच्ची निरसने देल्पी आंदोलनल पाल्गोंट उन्ट उन्टे नरेंद्रमोडी एंता कार्नमों कल्वकुंट चेंद्रशेकरावगार गुड अंत्या कार्नम सचपोईन पिलगाडी प्राणान की पाद कलक्षल प्रकटी चेशी दानमीद टीरस जंडा गपी राजिके प्रहेजनम बंदालानी स्वार्त अपवरवईन आलोचन तोटी केसी आरगार कुटल जेस तुरू भारतिया जंतापाटी की नेता डीके अरुना ने आरोप लगाया कि सिकिंद्रबाद रेल्वे स्टेशन घटना के पीछे राजनितिक कोन है अरुना ने कहा कि इस घटना पर केंद्रिय जान संस्ताउंक से जान्च करवानी चाहिए डीके अरुना ने कहा कि सिकिंद्रबाद घटना से संबंदित पूरी जानकारिया एवं प्रमान सरकार सार्वजनिक करना चाहिए उन्होंने कहा कि ऐसा करने से ही पीडितों को सही न्याय मिलेगा अगनिपद योजना का विरोध करते हुए सिकिंद्रबाद रेलबे स्टेशन में मच्चे विवाद को प्रोचाहित करने के अभियोग एवं आरोप लगाते हुए आवल सुबराव नामक वेक्ती को पुलिस ने हिरासत में ले लिया सुबराव को प्रकाशन जिल्ले के कमम पुलिस ने हिरासत में लिया सुबराव नर्सा पेट में साई डिफेंस अकैडमी के निर्देशक है कि सुबराव को सिकंदरबाद दंगे में उनकी भूमिका को लेकर संदे के चलते पुलिस ने हिरासत में लिया है पुलिस ने सुबराव को गिरफतार कर लिया है और उन्हें नर्सा पेट ले जा रही है सिकिंद्रबाद दंगों को लेकर पुलिस अब तक 30 आंदोलनकारियों को गिरफतार किया है पुलिस को घटना के मुख्य आरोपी 12 योकों पर शक है पुलिस ने इस बारे में सभी सबो जुटाए है हाला की सेना में नोकरी करने वाले कुछ उम्मीदवारों को उकसाया गया था वाट्सअप ग्रूप मूल रूप से युवां को भड़काने के लिए बैनाया गया है स्कौाड उसे अंदेर ने अंधिके वोई पिट्रल बंब होई पिट्रल दीश को नसे मुद्धन दालगा वेटा चुरोंडीम शालाला सब लोग बिटालेन आगे आगे आग राइती फलीकने आजो बज जलाएंगे हकीम पेट आर्मी सोल्जर सिकिंद्रबाद रेल्वे स्टेशन ब्लोग सत्रा भातर छे ग्रूप सहीद विबिन नामों के वाटसअप ग्रूप बनाए गए है आंदोलन कर्यों को पता है कि दंगों से जुड़े वाटसअप मेसेज पहले ही वाइरल हो चुके है इस बीच साई डिफेंस अकादमी के निर्देशक आवुल सुबराओ की कई उम्मिद्वारों के साथ लिए गए फोटो फिल्हाल वाइरल हो रहे है पुलिस ने एतिहात के तोर पर सुबराओ को गिरफतार कर लिया है पुलिस करिम नगर के स्टार डिफेंस अकादमी के प्रबंदग वासिम पर भी शक कर रही है इस बीच फाईरिंग में शहीद हुए राकेश का अंतिम संसकार भारी सुरक्षा के बीच संपन हुआ पुलिस ने एतिहात के स्टार डिफेंस अकादमी के प्रबंदग वासिम पर भी शक कर रही है पुलिस ने पूर्व सुरक्षा के दृष्टी से गिरफतार कर लिया जिल्ला ग्रंताले को इंद्रा रेड़ी स्मार्तक भवन के रूप में नाम करन करने पर भारतिय जनता पार्टी के नेताओं ने आंदोलन करने का निरने लिया था इसी परिपेक्ष में बाजपा नेताओं को गिरफतार किया गया इसी नेपत्य में अपना विरूद प्रकट करने के लिए जा रहे भारतिय जनता पार्टी के नेताओं को गिरफतार कर उन्हें पुलिस टेशन भेज दिया गया इस मोके पर भारतिय जनता पार्टी के नेताओं ने इस ग्रन्थाले भवन का नाम बी आर अंबितकर स्मारक भवन के नाम पर या तेलंगाना आंदोलन के पद प्रदर्शक प्रफेसर जैशंकर स्मारक भवन के नाम पर रखने की मांग की इस पर राज्य के सिक्षा मंत्री सभिता इंद्रा रेड़ी ने अपने अधिकार केबल से सरकारी धन से दलितों की भूमी पर निर्मित विद्याले को अपने पती इंद्रा रेड़ी के नाम पर रखने से इसका भारतिय जनतापार्टी के निताओं ने विरोध किया था अपने गिरफतारी के बाद भी भारतिय जनता पार्टी के निताओं ने चितावनी दी कि यदि यह नाम नहीं बदला गया तो भारी पेमाने पर आंदोलन किया जाएगा हैदरबाद नगर के चिलकलगुड़ा पुलिस स्थाना परिदी में एक युवक ने माबेटी के साथ दुशकरम करने का प्रयास किया यह स्थानिय एक अपार्टमेंट में रह रहे माबेटी पर शराब के नशे में उस युवक ने बलतकार करने की कोशिश की इस दोरान अपने आप को बचा कर भागते समय लोगों ने पकड़ कर उसकी खूब पिटाई की इसके पस्चात पुलिस को सूचित कर उसे पुलिस के हवाले कर दिया नशी में धूत उसी वक्त ने लोगों को बताया कि यदि पुलिस के हवाले किया गया तो वह इस परिवर के साथ आवे संबन होने की बात कह दूंगा करकर डराने लगा पीडित महिला ने इस बात का पुलिस के समक्ष जिक्र करते हुए अपनी शिकायत की सिकिंद्रबाद विद्वांस घटना में गोली लगने से मारे गए राकेश का अंतिम संसकार कर दिया गया वरंगल शहर के MGM अस्पताल से राकेश की अंतिम यात्रा आरंब हुई यहां रैली के रूप में निखली राकेश की अंतिम यात्रा खानापूर मंडल के दबिर पेट ग्राम में अंतिम संसकार पून किया गया भारी पुलिस बंदबस तता सुरक्षा के बीच राकेश की अंतिम यात्रा निकाली गई राकेश की अंतिम यात्रा में भारी पैमाने पर लोग भाग लिए इस अंतिम यात्रा में राज्य के मंत्रियों सहित विदायक, MLC, PRS पार्टी के नेता, कारेकरता, वामपत्ती, द प्रवेश कराना और चार वर्षों के लिए रोजगार की सुरक्षा उपलब्द कराना यह बहुत ही शरमनाग बात है। साथी उनोने केंदर सरकार ने सोला लाग रिक्त पडे पदोंको ततकाल भर्ती करने की मांकी। अग्री पत्त लोग तंडब्द के लेह Нेने केंदर सरकार ने चीष इंर उपना खन्या रोजगार इन मेरितर्क बात्यपटा पर्दु मेरितलैंस अबात्या ने उपना चार यह दविए डिश् पायगों के लिखborgः अग्णेपत पतकानी प्रसमार इंच्पनी पात पतत रोपने रिक्रूट्मेंट प्रुसा इंचालनी वेंटने देशमनों ना असंत प्रुप्ती पुजमालान आया निवार इंचाडानी की केंद्र प्रपुत्तमू उल चेरिया दिस्कोलन चेप्ती प्रधानमंत्री नवजाश इशु के मामले में हाइदरबाद क्षेतरिय पर पत्र कार्यले ने मानवता का प्रदशन करते हुए नव दिवसिय नवजाश इशु को मात्र एक घंटे में पासपोर्ट जारी कर सभी लोगों की प्रशंसा उनके पात्र बने वननिस दिवसिय नवजाश बालिका का आपासित में अंग प्रत्यारोपन का ओप्रेशन करना आवशक था जिसके लिए उस बालिका को उसके मातापिता ने लंडन ले जाने का निरने लिया लंडन ले जाने के लिए पासपोर्ट की आवशकता होने से हैदरबाद के प्रां अधिकारियों ने आवेदन मिलते ही एक घंटे की अवदी के भीतर उस लड़की के नाम पासपोर्ट जारी कर दिये। क्षेत्रिय पास्पोर्ट कार्या लेके अधिकारी बालेया ने बताया कि नौधिरों की बच्ची को हमने मात्र एक घंटे की भीतर पास्पोर्ट जारी कर एक सेवा का कार्य किया है उन्होंने कहा कि सेवा के विशे में हम सदेव आगे रहते हैं आज जारी किया गया यहाँ पर पत्र एक रिकॉर्ड स्थापित किया है भारतिय जंता पार्टी के वरिस्ट नेता उमा महंदर ने कहा कि जुबली हिल्स बलातकार घटना की जांच CBI को सोंपी जानी चाहिए उमा महंदर ने इस बात का संदे लेते हुए उच्छ न्यायले में एक याचिका दायर की उन्होंने याचिका में बताया कि आरोपी यमायम पार्टी से संबंदित लोग होने से ट्यारेस पार्टी उनके साथ खड़ी रेकर उनके बचाव का प्रयास करने की पूरी संबावनाए हैं इस कारण इस मामले की जान CBI को सोंपी जाए तो उचित होगा उन्होंने उम्मी जताई की न्यायले द्वारा पीडितों को न्याय मिलेगा रास्ट्रिय राजनीती में नई पार्टी की योजना बना रहे हैं ट्यारेस पार्टी के अधिनेता वहां राज्य के मुख्यमंत्री के सियार को अपने ही राज्य में जटका लगा है ग्रेटर हाइदरबाद में पार्टी की वरिस्ट नेता ने गुलाबी पार्टी को जटका दिया है हाइदरबाद की पार्शद विजए रेड़ी प्रदेश कॉंग्रेस अध्यक्ष रेवंद रेड़ी से मिली पूर्व मंत्री मिलकर बाचित की विजए रेड़ी आशनिवार को प्राताह फिर एक बार कॉंग्रेस अध्यक्ष से बैटक आय जित की इतना ही नहीं उन्होंने कह कि उनके साथ मिलका समवादाता समयलन में भी भाग लिया विजे रेड़ी ने कहा कि मेरे पिता पीजे आर सी एल पी नेता के तौर पर कॉंग्रेस पार्टी में थे पार्टी में रहते समय ही उनकी मौत हो गई देश में कॉंग्रेस पार्टी का विशिश स्थान है उन्होंने कहा कि उनका परिवार पहले से ही कॉंग्रेस में रहा है विजे रेड़ी ने खुलासा किया कि सभी के साथ चर्चा करने के बाद ही वह निर्ने लेगी कहा कि उनका परिवार प्रजान आई कुड़का जूसार आईना मंचिकी चड़की पाठी ले खुछा कोड़ार पोराणी जूसाँ अधे बाट लो ने राजिकेलो नाना आशे आल्ग मुंदु थीश्को तीस्कोन हो योग उट च्ट्चान। नाको वालो चन उच्चिय वर्कु एंद कंटे नाको गौटपादर लेकुटन इन्तक्मुंदु कुड़ मी अंदर की जप्पनु मा को तोचिन अट्ट एंद कंट मनान सडंगा मना मदिलो नुचेलिपोड़म। मा को तोचिन अट्टु मन्ची चट्ट पेद्दलन कोंत मन्दीन कनुको नी वक बाटलो नडवाला नी इन्त दूरम प्रायत्नम जेसाम। मुंदु कुड प्रायत्नम चेस्ता होंटम। मावं तु क्रुशिमें चेस्ता होंटम। मुंदु कॉण्ग्रेस प्राटी अन्ने वक समुत्रम। एन्तों मन्दी नायकुलक की वक अवकाशम इच्छिंदी पेद्द पेद्द नायकुलनी चेसिंदी आ पाटी लो अंदरकी गुड मंची बविश्वत उन्टदनी नातो पाटु ना कारिकर्थ लकुड मंची बविश्वत उन्टदने उद्देशम तोटी इंदलोकर आवडम जरिगींदी अंदरंगुड मेमुड पाटी तो एन्ता आशिस्तु नमों मेमुड पाटी के अंते सपोटिवगा निलबड़त अमानी तेली जेस्तु कॉंग्रेस अध्यक्ष सोनिय गांदी गत कुछ दिनों से अस्वस्त चल रही है जिसका अस्पताल में उपचार चल रहा है इसी परिप्रेक्ष में उनके शीग्र स्वास्त होने की कामना करते हुए पाटी के वरिस्ट नेता वी हनमंत राओ ने आज विशेश पुजा अर्चना की सोनिय गांदी ने शीग्र स्वास्त होने की कामना करते हुए अंबर पेट के महांकाली मंदिर में मृतिंजे यगन का आयोजन किया गया वी एच ने कहा कि सोन्या गांदी के स्वास्त शीगर ही सुदार होगा कारेकर में कई कारेकरता शामिल हुए सिकंद्रबाद रेलवे स्टेशन में घटी हिंसात्म घटना का प्रभाव रेलों की आवाजाही पर गंभी रूप से पढ़ रहा है कल से अधिकांश रेल की रद की गई है तो कुछ रेलों को रिशेडियूल किया गया है केंद्र सरकार ने अगनीपत के अंतरगत चुनी गए अगनीवीरों को चार वर्ष का कारेकाल पूर्ण करने के पस्चाथ उन्हें केंद्रिय सशत्र बलों में आरक्षन की सुविदा उपलब्द कराने की घोशना की केंद्रे ने यह भी बताया कि अगनी वीरों को केंद्रिय सशत्र बलों के अलावा असम राइफिल्स में 10 प्रतिशत आरक्षन की सुविदा उपलब्द कराई जाएगी केंद्र साशित पुलिस बलो में असम राइफिल्स की नियुक्तियों में अगनिवीरों को आयू सीमा में तीन वर्ष की बड़ोतरी की गई है अगनीवीर प्रतम बैच के लोगों को केंद्रिय सशत्र बलों में नियुक्त करने की अधिक्तम आयू सीमा में पांच वर्षों की चूट देने का भी केंद्रिय ग्रोह विभाग ने घोशना की है अगनीपद योजना के खिलाफ हुए आंदलन के मद्दे नजर राज में हाई अलर्ट लागो किया गया है एह अगनीपद की देश भर में बेरोजगार के आक्रोश का और विद्वांस गतिविद्यों का कारण बना है अभी सिकिंद्रबाद रेल्वे स्टेशन के पास तनाव पुर्ण स्परिसित्या बनी हुई है ताजा तोर पर इस मामले में फिल्म अभिनेतरी भारतिय जन्तापाटी के नेता कराटे कल्यानी अपने विचार व्यक्त किये है केंद्र सरकार द्वारा घोशित अगनीपत सेना भरती योजना को लेकर देश भर में विरोध प्रकट किया जा रहा है कल सिकिंद्रबाद रेल्वे स्टेशन पर भैंकर तनाव की स्थिती उत्पन हो गई थी इसी नेपत्य में फिल्म अभिनेद्री कराटे कल्यानी ने अपना मूँ खोला है वह अगनीपत योजना का समर्तन करते हुए लगातार सामाजिक माद्यमों पर पोस्ट करती जा रही है उन्होंने केंद्र सरकार की इस घोशना का स्वागत करते हुए इस योजना की प्रशंसा की उन्होंने कहा कि कुमार अवस्ताम से योवन अवस्तामे आने वाले युवाओं को देश भक्ती के साथ-साथ अनुशासन भरने में यह काफी सहायक होने वाला कारिक्रम है इस कारिक्रम में शामिल होने वाले युवा अपने जीवन में सही रास्ते पर चलते हुए देश की सेवा करे। कराटे कल्यानी ने जै जवान कहते हुए अपना संदेश पोस्ट किया है। ग्रेटर हैदरबाद नगर निगम के अधिकारी मौनसुन के मदे नजर तैयारियां कर रहे है। नालो जलबराव और तूफान से सुरक्षा के इंतजाम किये जा रहे है। इस बार भारी बारिश से बस्तियों और कॉलनियों तालाब में तब्दिल हो सकती है। इसलिए अधि जी अधिकारी हैदरबाद में भारी बारिश की संभावना के चलते सावधानिया बरत रहे है। शहर के पिछले दो वर्षों से भारी बारिश के चलते बस्तियों और कॉलनियों तालाब में तब्दिल हो गई थी। लोगों को राहतकारे पहुंचाने के लिए नावों का इ इस्तेमाल किया गया। पहले जी एचमसी के केवल चार बोर्ष शामिल थे जीस पर हर एक जोन के लिए दो नाव के हिसाब से नाव खरीदे गए। अब दा प्रबंद के साथ अब छे नावों का प्रबंदन किया गया है। अब जी एचमसी में कुल 25 नाव उपलब्द है। हर एक जोन में निचलेक शेतरों की पहचान कर कमिनिटी हॉल में दो बोर्ट तयार रखे गये हैं। 2010 में भारी बारिश हुई थी। उसके बाद अक्तोबर 2020 और 2021 में भारी बारिश हुई थी। जबकि 18 साल पहले हैदरबाद में नावों का इस्तेमाल किया गया था। उसके भराव होता है। इस शेतरों में नावों की जरूती है। इस साल मौनसुन से पहले 4 में को हुई बारिश के चलते चंद्राइन गुट्टा में नावों द्वारा बचाव यभियान चलाया गया था। मौसम विबाग की अधिकारियों ने इस साल भारी बारिश की चेतावनी दी है जिस पर जियेचन सी सतर्क हो रही है